Hello friends, welcome to my channel. तो इस हम cuet ug के यहाँ पर रिजल्ट के बारे में बात करने वाले हैं कि आप लोग का फिलहाल यहाँ पर cuet ug का जो एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट हो रहा है, तो इसका रिजल्ट जो ऑफिशियली कब तक यहाँ पर जो एनटीए की तरफ से जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए आप लोग का पेपर स्टार्ट हो चुका है जो कि पंद्रह तारीख से स्टार्ट हो गया है, जो कि आप लोग का दो मोड में यहाँ पर online mode and offline mode में एग्जाम कंडक्ट हो रहा है। यानी कि फिर देखा जाए तो आप लोग का चौबीस तक में भी यहाँ आप लोग का जो है एग्जाम को एंड किया जाएगा, इसी मंथ में आप लोग का जो है एग्जाम एंड भी होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर रिजल्ट कब तक आएगा यहाँ पर डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। तो रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लास्ट देख कहीं पर स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ शेयर भी कर दिए ताकि जो भी यहाँ पर जो है cuet का एग्जाम दिए, जो भी यहाँ पर एग्जाम दे रहे हैं वो भी यहाँ पर देख लेंगे आप लोग का जो रिजल्ट जो वह कब तक जारी किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखा जाए तो आप लोग का रिजल्ट में ज़्यादा यहाँ पर डिले इस बार नहीं होने वाला है, क्योंकि आप लोग का फिलहाल यहाँ पर जो है फिलहाल आप लोग का यहाँ पर जो है क्या है कि इस बार एग्जाम आप लोग का जो शॉर्ट टाइम पीरियड में यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है, उस बार आप लोग का ज़्यादा टाइम लगा था, लेकिन इस बार आप लोग का जो एग्जाम जो यहाँ पर जल्द से जल्द यहाँ पर कंडक्ट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोग का जारी किया गया था, जिसमें कि आप लोग का यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर देखिए इन्वाइटिंग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग का देख सकते हो जो आप लोग का यहाँ पर जारी किया गया था, इसको डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसमें आप लोग का डेट मेंशन किया गया है कि आप लोग का यहाँ पर रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, ऑफिशियली यहाँ पर डेट अनाउंस हो चुका है, ठीक है। लेकिन यहाँ से तो कुछ इसमें वेरी किया जाए, आप लोग का कुछ चेंजिंग हो सके तो रिजल्ट अब यहाँ पर जो आप लोग का जो है थोड़ा सा टाइम लग भी सकता है, पहले भी आ सकता है, बाद में भी आ सकता है। यहाँ पर जैसे लिखा गया कि यहाँ पर जो है कि declaration of result on the NTA website यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर जो आप लोग का तीस जून दो हज़ार चौबीस को यहाँ पर दिया गया, ठीक है, कि आप लोग का रिजल्ट जो डिक्लेयर किया जाएगा वह यहाँ पर तीस तारीख को जारी किया जाएगा ऑफिशियली यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो एनटीए का ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखोगे नीचे लिखा गया है कि the date may vary depending on the national election schedule. यहाँ पर नेशनल इलेक्शन शेड्यूल कारण हो सकता है कि डेट में यहाँ पर कुछ चेंजिंग किया जाए, ठीक है। यहाँ पर जो है आप लोग का यहाँ पर कुछ इलेक्शन कारण कुछ चेंजिंग हो सकता है, तो मे भी हो सकता है कि आप लोग का रिजल्ट जो थोड़ा डिले भी हो या फिर रिजल्ट पहले भी आ सकता है, ठीक है। तो मैं आप लोग को प्रीवियस ईयर का बात करता हूँ तो प्रीवियस ईयर जो तेईस तारीख को वहाँ पर पेपर कंडक्ट कंडक्ट मतलब कि देखोगे तो एंड हुआ था, यानी कि इक्कीस मई से वहाँ पर स्टार्ट होता है, फिर जो है तेईस जून तक आप लोग का पेपर कंडक्ट होता है, ठीक है। उसके बाद फिर आप लोग का क्या होता है कि उसके बाद जो रिजल्ट जारी होता है वह आप लोग का मे बी पंद्रह जुलाई को वहाँ पर जो ऑफिशियली रिजल्ट को आउट कर दिया जाता है, ठीक है। यानी करीबन देखोगे तो टाइम जो लग रहा है वह अप्रोक्स देखोगे तो जो है करीबन देखोगे तो पच्चीस दिनों का टाइम वहाँ पर लग रहा है। तो उम्मीद है कि आप लोग का भी यहाँ पर जो है पच्चीस दिनों से कम ही टाइम लगेगा, रिजल्ट आप लोग का जो टाइमली यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा। तीस जून के पहले भी आप लोग का रिजल्ट का संभावना है कि आप लोग का रिजल्ट जो है वह जारी कर दिया जाए। तो यहाँ पर जो मैं डेट यहाँ बता रहा हूँ नोट करना, इसी के बीच में आप लोग का यहाँ पर रिजल्ट जो जारी किया जाएगा। यानी देखा जाए तो यहाँ पर रिजल्ट जो आप लोग का रहने वाला है वह जो पंद्रह जो यहाँ जो पंद्रह जून से लेकर जो है बीस जून के बीच में, ठीक है।
पंद्रह जून से लेकर बीस जून के बीच में आप लोग का यहाँ पर रिजल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा यहाँ पर एनटीए की तरफ से आप लोग का सी यू टी यू जी का। यहाँ पर वैसे देखा जाए तो यहाँ पर डेट लिखा हुआ है तीस तारीख को रिजल्ट जारी होगा, लेकिन हो सकता है कि आप लोग का जो है रिजल्ट में यहाँ पर जो कुछ चेंजेज हो सकता है देखने को मिल सके। आप लोग का यहाँ पर जो कुछ पर जो चांसेस है कि आप लोग का जो रिजल्ट है वह तीस जून के पहले भी जारी हो सकता है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर देखोगे तो पंद्रह से लेकर बीस तारीख के बीच में जून का मंथ में आप लोगों का फिलहाल यहाँ पर जो है रिजल्ट को आउट किया जाएगा। एंड अगर नहीं आता है इसके बीच में तो फिर यहाँ पर जो डेट मेंशन किया गया तीस जून को, उसी डेट में आप लोग का रिजल्ट जो है एनटीए की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट में यहाँ पर जो जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। मैंने आप लोगों को बता दिया प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग भी कि प्रीवियस ईयर में कितना टाइम लगा था। प्रीवियस ईयर में देखोगे तो अप्रॉक्स पच्चीस दिनों का टाइम लग गया था वहाँ पर। एंड उसके बाद फिर आंसर की में भी मैंने बता दिया था इसके पहले वाला वीडियो में कि उसमें भी आप लोग का जो कुछ टाइम जो है लगा था, यानी अप्रॉक्स बीस दिन का टाइम लगा था वहाँ भी, ठीक है। तो रिजल्ट का यहाँ बता दिया मैंने कि रिजल्ट आप लोग का जो है पंद्रह से लेकर बीस जून के बीच में जो नाइन्टी परसेंट चांसेस है कि आप लोग का जारी कर दिया जाएगा। अगर नहीं आता है तो फिर आप लोग का यहाँ पर थोड़ा सा डिले जो किया जाएगा, फिर जो डेट अनाउंस है यहाँ पर तीस तारीख को जारी किया जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पर पहले आप लोग को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो नीचे यहाँ पर लिखा गया कि, कि यहाँ पर जो डेट्स है उसमें भी यहाँ पर जो है आप लोग का जो है चांसेस है कि वैरी कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर वैरी करने के रीजन से ही मैं बता रहा हूँ कि आप लोग का जो है इलेक्शन के कारण यहाँ पर रिजल्ट जो है जल्दी भी आ सकता है, थोड़ा सा लेट भी हो सकता है, ठीक है। तीस तारीख के बाद भी आ सकता है, लेकिन उम्मीद है कि पहले ही आएगा आप लोग का रिजल्ट यहाँ पर, क्योंकि चार तारीख को इलेक्शन यहाँ पर खत्म हो रहा है, चार जून को यहाँ पर रिजल्ट आने वाला है इलेक्शन का, लोकसभा इलेक्शन का, तो उसके पहले आप लोग का यहाँ पर जो है नहीं आने वाला, लेकिन उसके बाद आप लोग का जो है पंद्रह से बीस तारीख के बीच में चांसेस है कि रिजल्ट को आउट कर दिया जाएगा। तो कभी भी आप लोग का रिजल्ट आता है मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड वीडियो पसंद वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। एंड रिक्वेस्ट है प्लीज़ यहाँ पर वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि जो भी यहाँ पर जो सी यू टी यू जी का जिनका भी पेपर यहाँ पर जो कंडक्ट हो रहा है, जो भी एग्जाम दे दिए हैं, जो भी एग्जाम देने वाले हैं, वो भी यहाँ पर देख लेंगे कि आप लोग का जो रिजल्ट का जो संभावित डेट, जो पॉसिबल डेट यहाँ पर जो है वह क्या रहने वाला है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू अपडेट का। Thank you.